हेलो गाइस, क्या हाल चाल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pacific Accounts में। आज हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 5 accounting ratios के क्वेश्चन नंबर 58, 59, 60, 61, 62 एंड 63। कहने का मतलब 58 से 63 तक आज हम कवर करेंगे। 57 तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो जाके देख सकते हो इस चैप्टर की प्लेलिस्ट से। प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी होती है ज्वाइन कर सकते हो आप हमारा Telegram group Pacific Accounts, link video के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है इस ग्रुप का भी। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के पास, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 क्या गिवन है। From the following information calculate inventory turnover ratio. क्या कैलकुलेट करना है? Inventory turnover ratio. Inventory turnover ratio क्या होता है अपने पास? Inventory को परचेज करते हैं जब एट एम एट कॉस्ट, तो C O G S cost of goods sold या फिर cost of revenue from operation, जो भी है एक ही बात है दोनों, divided by average of inventory, average of inventory. तो मैंने आपको पहले बोला था कि हम एवरेज inventory कैलकुलेट करेंगे। क्वेश्चन पढ़े, परचेजेस गिवन है, revenue from operation 12 lakh, direct expenses 48,000, gross profit ratio 15% on revenue from operation and closing inventory is 164। Question के अंदर ओपनिंग inventory गिवन नहीं है, ओपनिंग inventory क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है, वो हमें कैलकुलेट करना है। क्या करना है? कैलकुलेट करना है। तो पहला काम क्या रहेगा, अगर हम एवरेज inventory कैलकुलेट नहीं करते तो हम क्या करेंगे, सीओजीएस फिर हम कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो सीओजीएस का फॉर्मूला कौन सा लगेगा इसमें, अगर ओपनिंग inventory नहीं है तो सेकंड फॉर्मूला कौन सा था, सेल्स माइनस जीपी। ठीक है, सेल्स की वैल्यू कितनी है अपने पास, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे हम, सेल्स माइनस जीपी। सेल्स मतलब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हम लिख सकते हैं। सो सेल्स इज 12 लाख, सेल्स कितनी है 12 लाख की, जीपी कितना है, ग्रॉस प्रॉफिट कितना अपने पास, gross profit ratio is 15% on revenue, revenue मतलब सेल्स, 15% ऑन सेल्स। क्या सेल्स का डाटा है? बिल्कुल है। क्या जीपी सेल्स के ऊपर है? बिल्कुल है। तो डायरेक्ट परसेंटेज हम लगा लेंगे, तो ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ जाएगा अपने पास, 12 lakh multiply by 15%, 12 lakh multiply by 15%, ये आ जाएगा अपने पास 1,80,000। कितना आ जाएगा, 1,80,000। 12 लाख माइनस 1,80,000, ये हो जाएगा 10,20,000। COGS is 10,20,000। Cost of goods sold कितना आ जाएगा, 10,20,000 रुपए आ गया। नाउ अब हमें देखना है एवरेज inventory. एवरेज inventory के लिए चाहिए हमें ओपनिंग। ओपनिंग हम डायरेक्ट कैलकुलेट कर नहीं सकते, लेकिन हमारे पास क्या आ गया, सीओजीएस आ गया। क्या आ गया, सीओजीएस आ गया। और हमें पता है सीओजीएस का फॉर्मूला क्या होता है। सीओजीएस का फॉर्मूला होता है opening inventory plus purchases plus direct expenses minus closing inventory. ये अपने पास फॉर्मूला होता है। अच्छा, क्वेश्चन में हमें पता है सीओजीएस की वैल्यू 10,20,000, तो सीओजीएस की जगह कितना पुट करेंगे, 1020। ओपनिंग inventory हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो ओपनिंग inventory हो गया प्लस परचेज की वैल्यू 10 लाख, परचेज की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, 10 लाख के आ जाएंगे परचेजेस।
प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस कितने अपने पास, 48,000 के डायरेक्ट एक्सपेंसेस आ गए। And closing inventory is, closing inventory कितना 164,000। पहले तो प्लस माइनस कर लो, उसके बाद आगे देखते हैं। सो ten lakh twenty thousand is equal to opening inventory plus ten lakh plus forty eight thousand minus one sixty four, कितना आ जाएगा? सो ये आ जाएगा एट लाख एटी फोर थाउजेंड। कितना आ जाएगा? एट एटी फोर। इन दोनों को प्लस करके ये माइनस कर देंगे। अब ये प्लस है, इक्वल टू से दूसरी साइड जाएगा माइनस होगा। सो ten lakh twenty thousand minus eight lakh eighty four thousand is equal to opening inventory. So opening inventory कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा one lakh thirty six thousand. Solve करेंगे तो ओपनिंग inventory आ गया वन थर्टी सिक्स। ठीक है, ओपनिंग inventory आ गया अपने पास। अब हम एवरेज inventory कैलकुलेट कर लें। सो एवरेज inventory कैसे आ जाएगी अपने पास? Opening plus closing divided by two, opening plus closing divided by two. Opening हमने अभी कैलकुलेट किया one lakh thirty six thousand, closing कितना अपने पास one lakh sixty four thousand divided by two. इन दोनों का टोटल कितना आएगा? ये आ जाएगा three lakh divided by two, कितना आ जाएगा अपने पास one lakh fifty thousand. Average inventory आ गया अपने पास वन फिफ्टी, तो यहाँ लिखेंगे one lakh fifty thousand. So ten lakh twenty thousand divided by one lakh fifty thousand, ये आ जाएगा six point eight times. So inventory turnover ratio कितना हो गया अपने पास? सिक्स पॉइंट एट टाइम्स हो गया। कितना हो गया? सिक्स पॉइंट एट टाइम्स आ गया अपने पास inventory turnover ratio. क्लियर है? आगे देखते हैं next. Calculate opening inventory from the following information. सिर्फ क्या कैलकुलेट करना है आपको? ओपनिंग inventory कैलकुलेट करना है फ्रॉम द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन। ठीक है, तो अपने पास क्या क्या गिवन है? परचेजेस गिवन है, फ्राइट गिवन है, फ्राइट, मिसलेनियस एक्सपेंसेस, इसे हम डायरेक्ट ट्रीट करेंगे, डायरेक्ट एक्सपेंस है ये। मिसलेनियस एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट होता है, ये पी एंड एल में जाता है, ये अपने पास इसका पार्ट नहीं बनेगा ओपनिंग inventory वाले फॉर्मूले का। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है, मतलब सेल्स, क्लोजिंग inventory है, ग्रोस लॉस गिवन है क्वेश्चन में, को क्या गिवन है? ग्रोस लॉस। तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा? देखो इसके अंदर एवरेज inventory नहीं हो सकती क्योंकि ओपनिंग inventory हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहला काम क्या बनेगा अपने पास, हमें सीओजीएस ही कैलकुलेट करना है। क्या करेंगे हम? सीओजीएस कैलकुलेट करेंगे। अब ओपनिंग inventory नहीं है तो सीओजीएस वाला अपने पास फर्स्ट फॉर्मूले से नहीं आएगा। कौन सा था? Opening inventory plus purchase plus direct minus closing. तो हमें दूसरे फॉर्मूले के ऊपर जाना पड़ेगा। कौन सा था दूसरा? सेल्स माइनस जीपी, या फिर अगर लॉस है तो sales plus GP, sorry sales plus gross loss, sales plus gross loss. ठीक है, ये फॉर्मूला लग जाएगा। सेल्स की वैल्यू गिवन है अपने पास ऑलरेडी कितना है? पांच लाख का सेल्स तो है। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है? ग्रोस लॉस। ग्रोस लॉस कैसे आएगा? देखो ग्रोस लॉस का जो रेट है वो सिक्सटीन परसेंट है, किसके ऊपर? सेल्स के ऊपर। क्या सेल्स का डाटा गिवन है? बिल्कुल गिवन है, तो डायरेक्ट कैलकुलेट कर लेंगे हम। फाइव लाख का सिक्सटीन परसेंट कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा एटी थाउजेंड। कितना हो जाएगा? एटी थाउजेंड। तो यहाँ पे एटी थाउजेंड हम प्लस कर लेंगे, ये आ जाएगा फाइव लाख एटी थाउजेंड।
आ गया अपने पास ग्रोस लॉस आ गया। उस ग्रोस लॉस से हमने क्या कैलकुलेट कर लिया, COGS। अच्छा, अब COGS का फॉर्मूला क्या लगाएंगे हम, COGS का फॉर्मूला लेके चलेंगे, opening inventory plus freight plus purchase लिख लो पहले, प्लस परचेज प्लस फ्राइट, ये डायरेक्ट एक्सपेंस हो गया, माइनस क्लोजिंग inventory, यही डाटा अपने पास, इसे फिल कर लेंगे। COGS is five lakh eighty thousand and opening inventory is, calculate करना मैं ओपनिंग inventory को, plus purchases are five lakh seventy thousand, freight is twenty thousand and closing inventory कितना अपने पास, क्लोजिंग inventory है सेवेंटी थाउजेंड का। सो, अब हम सोल्व करेंगे opening inventory plus five seventy plus twenty कितना आ जाएगा, फाइव नाइनटी माइनस सेवेंटी कितना हो जाएगा, फाइव ट्वेंटी। ये हो गया five lakh eighty thousand. So five lakh eighty thousand से माइनस कर देंगे हम कितना, फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये अपने पास क्या आ जाएगा, opening inventory. So opening inventory की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस करेंगे तो सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा अपने पास ओपनिंग inventory. ठीक है, बस इतना ही करना था इसमें। ये आया समझ में? नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, क्या गिवन है? फ्रॉम द गिवन इंफॉर्मेशन, जो भी इंफॉर्मेशन गिवन है उसके बेस पे कैलकुलेट करना है inventory turnover ratio. ठीक है, सेल्स गिवन है टू लाख का, ग्रॉस प्रॉफिट ट्वेंटी फाइव परसेंट, इसके आगे कुछ भी नहीं लिखा। मैंने आपको पहले ही बताया, अगर ग्रॉस प्रॉफिट के आगे कुछ भी लिखा ना हो तो उसके आगे ब्रैकेट में सेल्स लिख दो, वो किसके ऊपर होगा, वो सेल्स के ऊपर होगा। सेल्स का ही डाटा गिवन है, जीपी भी किसके ऊपर है, सेल्स के ऊपर है, कुछ नहीं बोला तो सेल्स ही मानेंगे। तो इससे अपने पास क्या आ जाएगा, COGS आ जाएगा। ठीक है, now opening inventory was one fourth of the value of closing inventory. Opening inventory कितने, वन फोर्थ है क्लोजिंग inventory की, and closing inventory was forty percent of revenue from operation. पहले हम COGS कैलकुलेट कर लेते हैं, मेरे को इतना समझ में आया कि COGS इजीली कैलकुलेट हो जाएगा। सो COGS का फॉर्मूला क्या लगाएंगे हम, COGS का फॉर्मूला आ जाएगा अपने पास यहाँ पे सेल्स माइनस जीपी या फिर revenue from operation minus gross profit, जो भी है, जैसे भी आप कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं। सेल्स की वैल्यू है मेरे पास दो लाख की, ग्रॉस प्रॉफिट मेरे को कैलकुलेट करना है। सो ग्रॉस प्रॉफिट कितना आएगा, दो लाख का पच्चीस परसेंट, दो लाख का टू लाख डिवाइडेड बाई फोर कितना आ जाएगा अपने पास, ये फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट। सो COGS कितना आ जाएगा अपने पास, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का आ जाएगा COGS, आ गया। अब क्लोजिंग inventory क्वेश्चन ने खुद बताया, हिंट दिया है, क्लोजिंग inventory फोर्टी परसेंट है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की। सो अगर मैं कैलकुलेट करूं क्लोजिंग inventory तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना मेरे पास, दो लाख, दो लाख का कितने percent, forty percent, forty by hundred solve करेंगे कितना आ जाएगा, एट्टी थाउजेंड आ जाएगा। क्या आ जाएगा, closing inventory. Now opening inventory का क्या बोला क्वेश्चन ने, forty percent, one fourth of the, one fourth of the closing inventory. Closing inventory का वन फोर्थ, क्लोजिंग inventory कितना है, एट्टी थाउजेंड, एट्टी थाउजेंड का वन फोर्थ कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड।
सो, अगर हम कैलकुलेट करें एवरेज inventory, ये आ जाएगा 80,000 प्लस 20,000 डिवाइडेड बाई 2, 1 लाख डिवाइडेड बाई 2 कितना आ जाएगा ये 50,000। एवरेज inventory कितना हो गया अपने पास, 50,000 का एवरेज inventory आ गया, ठीक है। उसके बाद अब हमें क्या चाहिए, inventory turnover ratio. क्या चाहिए हमें, inventory turnover ratio. Inventory turnover ratio क्या आएगा अपने पास, COGS, cost of goods sold divided by cost of goods sold divided by average inventory. Cost of goods sold कितना अपने पास, 1,50,000 डिवाइडेड बाई एवरेज inventory कितना है, 50,000। सोल्व करेंगे कितना आ जाएगा अपने पास, ये 3 टाइम्स आ जाएगा inventory turnover ratio, ठीक है। ये हो गया अपने पास। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा आ जाएगा, 61। क्या बोला यहाँ पे, कैलकुलेट inventory turnover ratio. क्या कैलकुलेट करना है, inventory turnover ratio from the following. कैसे कैलकुलेट करेंगे, COGS अपॉन एवरेज inventory, ठीक है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन बोला मतलब cash sale, cash revenue from operation मतलब कैश सेल कर दिया 6 लाख का। क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन मतलब क्रेडिट सेल्स 4 लाख, मतलब कैश में बेचा 6 लाख का, उधार में बेचा 4 लाख का। ग्रॉस प्रॉफिट बता दिया 25% ऑन कॉस्ट। यहां तक मेरे को ये पता है कि मैं यहां से COGS कैलकुलेट कर सकता हूं, तो कर दो कैलकुलेट, ठीक है। यहां तक मेरे को समझ में आया कि COGS मैं कैलकुलेट कर सकता हूं, तो मैं पहले COGS ही कैलकुलेट कर रहा हूं। COGS का फॉर्मूला क्या होगा अपने पास, sales minus GP, sales minus GP. अच्छा, सेल्स कितना हो जाएगा, टोटल सेल्स, हम यहाँ पे टोटल सेल्स लिखते हैं ना, तो टोटल सेल्स कितना आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा 6 लाख प्लस 4 लाख, 6 लाख प्लस 4 लाख कितना आ जाएगा, 10 लाख, कितना आ जाएगा, 10 लाख का आ जाएगा अपने पास total sales minus gross profit. अब यहाँ पे मिसमैच है, क्या मिसमैच है कि ग्रॉस प्रॉफिट किसके ऊपर है, कॉस्ट के ऊपर, कैलकुलेट किसके ऊपर करना है, सेल्स के ऊपर। ग्रॉस प्रॉफिट किसके ऊपर है, कॉस्ट के ऊपर। डाटा क्या गिवन है, सेल्स, तो हम कैसे करेंगे फिर, हम दोबारा से लिखेंगे COGS is equal to sales minus GP। हमें ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, डायरेक्ट नहीं होगा यहाँ पे। 25% ऑन कॉस्ट, कॉस्ट का कितने परसेंट है, 25%, मतलब जीपी 25 रुपए, इसका मतलब ये होगा ना 25% का 25 upon 100 is equal to GP upon cost, यही मतलब है। तो मैंने आपको पहले बता दिया था, वैसे ही मैं दोबारा बता रहा हूं। 25% ऑन कॉस्ट, तो जीपी कितना है 25, जीपी कितना है 25, कॉस्ट कितनी है अपने पास 100, तो सेल्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी अगर हम इसे मैच करेंगे 125। तो अगर हमें यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करना है तो सेल्स गिवन अपने पास कितने का, 10 लाख का, टोटल सेल्स लिखेंगे भाई यहाँ पे 10 लाख मल्टीप्लाई बाई सेल्स का डाटा कितना 125, इसको इससे डिवाइड करेंगे, कैलकुलेट क्या करना है जीपी मल्टीप्लाई बाई 25।
ठीक है, आ जाएगा। अगर आप चाहो तो डायरेक्ट कॉस्ट भी कैलकुलेट कर सकते हो, जीपी की रिक्वायरमेंट नहीं थी यहाँ पे। तो अगर हम सोल्व करें 10 लाख मल्टीप्लाई 25 डिवाइडेड बाई 125, ये आ जाएगा 2 लाख रुपए। सोल्व करोगे तो। और अगर आपको देखो मैं आपको बता रहा हूं 2 लाख यहां से माइनस कर लो, कितना आ जाएगा, 8 लाख रुपए सीओजीएस आ जाएगा। इसी फॉर्मूले से अगर हम सीओजीएस कैलकुलेट करते तो वो भी आ जाता, 10 लाख मल्टीप्लाई बाई सेल्स का डाटा 125 से डिवाइड करेंगे, सीओजीएस का डाटा कितना है 100, मल्टीप्लाई बाई 100 कर लो और सोल्व करोगे तो कितना आएगा, 8 लाख आएगा ये। चाहे तो डायरेक्ट सीओजीएस ऐसे दिखा दो, चाहे जीपी कैलकुलेट करके ऐसे दिखा दो, या फिर वो एक शॉर्टकट जो मैंने आपको पहले बताया था उससे कर लो। ठीक है, हो गया अपने पास सीओजीएस आ गया 8 लाख रुपए का। अब क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं, हमने नहीं पढ़ा था। Closing inventory 3 times of the opening, कोई बात नहीं। Opening inventory 10% of cost of revenue from operation. Opening inventory कितना, 10% है कॉस्ट का। सो ओपनिंग inventory अगर मैं कैलकुलेट करूं तो कैसे आएगा, 10% आएगा कॉस्ट का। कॉस्ट कितनी है, 8 लाख। 8 लाख का कितना परसेंट, 10%, दस बटे सौ कितना हो जाएगा ये 80,000। ओपनिंग inventory आ गई। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, क्लोजिंग inventory. क्लोजिंग inventory क्या होगा अपने पास, 3 times of the opening inventory. Opening का 3 गुणा, ओपनिंग कितनी 80,000 मल्टीप्लाई बाई 3 कितना आ जाएगा 2,40,000। हो गया, इतना आ गया अपने पास 80,000 एंड 240। नेक्स्ट अब हम करेंगे inventory turnover ratio कैलकुलेट करना है ना, तो एवरेज inventory कैलकुलेट कर लो। तो एवरेज inventory क्या आ जाएगी, opening 80,000 plus closing 240 divided by 2, ये आ जाएगा 3,20,000 डिवाइडेड बाई 2, ये आ जाएगा अपने पास 1,60,000। ये अपने पास आ गया एवरेज inventory. एवरेज inventory आ गया। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, inventory turnover ratio. So inventory turnover ratio होगा COGS upon average of inventory. So COGS is 8 lakh divided by 1,60,000। 8 lakh divided by 1,60,000 कितना आ जाएगा अपने पास, 5 times. So answer is 5 times. हो गया, ये अपने पास आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 62। इजी क्वेश्चन, ज्यादा हार्ड नहीं है। देखो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सेल्स बोल दिया 7 लाख का, ग्रॉस प्रॉफिट क्वेश्चन ने खुद ही बता दिया, तो यहां से तो सीओजीएस आ जाएगा। ठीक है, सीओजीएस कैसे आएगा अगर हम कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा sales minus GP 7 lakh minus 140, 7 lakh minus 1,40,000 कितना आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा 5,60,000। सीओजीएस अपने पास cost of goods sold कितना हो गया, 560 का हो गया। नाउ अब inventory turnover ratio गिवन है 7 टाइम्स का। Find out the value of closing inventory. If closing inventory 16,000 more than the opening inventory. देखो भाई क्वेश्चन करने के बहुत सारे मेथड है, मैं पहले ही बता दूं इन क्वेश्चन को करने के बहुत सारे मेथड है। मैं जिस मेथड से कराता हूं मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपके टीचर ने किसी और मेथड से बताया वो भी ठीक होगा, ठीक है ना। देखो सो inventory turnover ratio, पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे।
inventory turnover ratio. पहले तो ना एवरेज inventory कैलकुलेट कर लो। Inventory turnover ratio is COGS upon average inventory. अब अपने पास डाटा क्या है, एक तो अपने पास inventory turnover ratio 7 टाइम्स, तो 7 इज इक्वल टू COGS अपने पास कितने का, 560 का, ये हमने कैलकुलेट कर लिया 560 divided by average of inventory. भाई मैंने आपको पहले कहा है मैथ सही है, हो सकता है आपके टीचर ने किसी और मेथड से सोल्व किया हो, जैसे भी आपके टीचर ने किया कर लो, मेरे को कोई इशू नहीं है, ठीक है ना, एग्जामिनर को कोई इशू है, उसे आंसर से मतलब है, ठीक है ना। सो, हम कैसे सोल्व करते हैं, एवरेज inventory डिवाइड में इक्वल टू से दूसरी साइड लेके जाते हैं तो मल्टीप्लाई में चला जाएगा ये 7 टाइम्स ऑफ एवरेज inventory. मैं इस क्वेश्चन में बता रहा हूं कैसे कर रहा हूं, इसके बाद डायरेक्ट करेंगे फिर, ठीक है, आया समझ में? या फिर ना इसके अपॉन में 1 लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये भी एक कंसेप्ट है, ठीक है। अब 7 मल्टीप्लाई में दूसरी साइड ले जाओ, डिवाइड में हो जाएगा, एवरेज inventory कितना आ जाएगा 5,60,000 डिवाइडेड बाई 7, सो एवरेज inventory कितना आ जाएगा 80,000 का। एवरेज inventory कितना आएगा अपने पास 80,000 का आ गया एवरेज inventory 80,000। अब एवरेज inventory का फॉर्मूला क्या होता है, जो एवरेज inventory होती है उसका फॉर्मूला होता है opening inventory plus closing inventory divided by 2। Average inventory अपने पास 80,000 है, 80,000 इज इक्वल टू अपॉन 2। अब क्वेश्चन में क्या लैंग्वेज यूज किया देखो, find out the value of closing inventory. हमें क्लोजिंग inventory फाइंड आउट करना है, कब, जब क्लोजिंग inventory 16,000 ज्यादा है किससे, ओपनिंग से। तो मैं इसको ऐसे लिख लूं, closing inventory is equal to opening inventory plus 16,000, ऐसे लिख दूं मैं इसको। भाई मैं पहले कह रहा हूं देखो, आपके टीचर ने हो सकता है किसी और मेथड से कराया हो, या फिर आपने जिस बुक से देखा हो सकता है उसमें कोई और मेथड हो। अलग अलग मेथड है सोल्व करने के, मैं पहले ही कह रहा हूं, मैं जनरली जिस मेथड से कराता हूं मैं वो आपको बता रहा हूं, ठीक है। अगर आपने किसी और मेथड से किया आंसर सेम आ रहा है, ठीक है, वो मेथड भी ठीक है। सो क्लोजिंग inventory क्या होगा अपने पास, ओपनिंग inventory प्लस 16,000। तो मैं यहां पे लिखूं opening inventory plus closing inventory की जगह क्या लिख ले, ओपनिंग inventory प्लस 16,000, ऐसे लिख ले, ठीक है। सो ये टू साइड आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा अपने पास 1,16,000, 1,60,000 is equal to opening inventory plus opening inventory, तो ये 2 टाइम्स ऑफ ओपनिंग inventory हो जाएगा, 2 टाइम्स ऑफ ओपनिंग डबल हो जाएगा ना, प्लस 16,000। अब 16,000 प्लस है इक्वल टू से दूसरी साइड माइनस, तो 1,60,000 से माइनस कर लेंगे 16,000 is equal to 2 times of opening inventory हो गया। इसे माइनस करेंगे कितना आ जाएगा 144,000, और ये 2 मल्टीप्लाई में ये डिवाइड आ जाएगा is equal to opening inventory. So opening inventory कितना आ जाएगा 144,000 डिवाइडेड बाई 2, ये आ जाएगा 72,000।
ओपनिंग inventory कितना आ गया अपने पास, 72,000 का ओपनिंग inventory आ गया। लेकिन क्वेश्चन ने पूछा क्या, क्लोजिंग inventory. तो क्लोजिंग inventory हमने क्या लिखा, ओपनिंग प्लस 16, ओपनिंग कितना 72 प्लस 16, इसमें 16,000 ऐड कर लो। सो 72,000 प्लस 16,000 कितना आ जाएगा, 88,000। ये क्या आ जाएगा अपने पास, क्लोजिंग inventory. ठीक है, अपने पास दोनों आ गए, क्लोजिंग भी आ गया, ओपनिंग भी आ गया। क्लोजिंग आ गया कितना, एक मिनट हमने गलत किया क्या, ठीक है वो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई थी मेरे को ओपनिंग क्लोजिंग देखने में। ठीक है, आंसर ठीक है, ओपनिंग 72 एंड क्लोजिंग inventory 88,000। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें इतना ही करना था। इस क्वेश्चन को भाई स्टार कर लो, इस क्वेश्चन को स्टार कर लो। ओपनिंग क्लोजिंग inventory सोल्व करने के जितने भी कंसेप्ट पॉसिबल है यहाँ पे कवर हो जाएंगे। Cash revenue from operation, cash sales 1 lakh, credit revenue from operation, credit sales 5 lakh, GP gross profit 120 and the inventory turnover ratio 4 times. तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, यहाँ पे COGS कैलकुलेट कर लेते हैं। COGS कैसे आएगा, सेल्स माइनस जीपी। सेल्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टोटल सेल्स लेके चलेंगे ना, 1 लाख प्लस 5 लाख कितना आ जाएगा, 6 लाख माइनस जीपी कितना अपने पास, 1,20,000। टोटल सेल्स लिखी है मैंने ये 1,20,000, सो 6 लाख माइनस 1,20,000 ये आ जाएगा 4,80,000। तो COGS कितना हो गया अपने पास, 4,80,000 का cost of goods sold आ गया। ठीक है, अब inventory turnover ratio में पता है 4 टाइम्स है, तो पहले हम क्या कैलकुलेट करेंगे, एवरेज inventory कैलकुलेट कर लेंगे यहां से। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला calculate the value of opening and closing inventory in each of the following alternative cases. हर केस में क्या बताना है, ओपनिंग क्लोजिंग inventory बताना है। सो जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन किया ना, बिल्कुल सेम वैसे ही करेंगे। सो, हमें पता है inventory turnover ratio का जो फॉर्मूला है वो क्या अपने पास, COGS upon average of inventory. ठीक है, सो inventory turnover ratio कितना अपने पास, 4 times, 4 is equal to COGS कितना अपने पास, 4,80,000 divided by average of inventory. Last question में मैंने आपको बता दिया कैसे करना है, ये उस साइड मल्टीप्लाई, ये यहाँ डिवाइड। सो एवरेज inventory कितना आ जाएगा अपने पास, 480 डिवाइडेड बाई 4। ठीक है, कितना आ जाएगा, 4,80,000 डिवाइडेड बाई 4, ये आ जाएगा एवरेज inventory कितना, 1,20,000। इतना हो गया। अब एवरेज inventory का फॉर्मूला क्या होता है, average inventory is equal to opening inventory plus closing inventory divided by 2। इतना है। एवरेज inventory अपने पास 1,20,000 है, 1,20,000 is equal to opening plus closing divided by 2, 2 यहाँ के मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब 2,40,000 is equal to opening inventory plus closing inventory. 2,40,000 is equal to opening inventory plus closing inventory, ये हो जाएगा। इतना हो गया। अब ये जो आपने सोल्व कर लिया ना, ये इसका ही काम है आगे चारों पार्ट में। 2,40,000 is equal to opening plus closing, इसके बेस पे ही अब हमें आगे क्वेश्चन सोल्व करने हैं।
ठीक है, देखो केस वन देखते हैं। केस वन, फर्स्ट केस में क्या बोला, फर्स्ट केस के अंदर गिवन है if closing inventory was 1 lakh in excess of opening inventory, if closing inventory 1 lakh in excess of the closing inventory, कि अपने पास जो क्लोजिंग inventory है वो 1 लाख ज्यादा है किससे, ओपनिंग inventory से। तो पहले यहाँ पे लिख लें closing inventory is equal to 1 lakh plus opening inventory, 1 lakh plus opening inventory, ये लिख लिया। अब हमारे पास ये इक्वेशन है ना, two lakh forty thousand is equal to opening plus closing, so two lakh forty thousand is equal to opening plus closing. Opening तो ओपनिंग ही रह जाएगा और क्लोजिंग की जगह कितना लिख लेंगे, opening plus 1 lakh, opening plus 1 lakh, 1 lakh इस साइड आके माइनस हो जाएगा, सो two lakh forty thousand minus 1 lakh, two lakh forty thousand minus 1 lakh is equal to 2 times of opening, दो है ना ऐड हो जाएँगे तो 2 टाइम्स ऑफ ओपनिंग inventory हो जाएगा। सो 240 माइनस 1 लाख कितना आ जाएगा, one lakh forty thousand is equal to 2 times of opening inventory. ठीक है, two one forty divided by two, ये 2 डिवाइड कर देगा तो क्या आ जाएगा अपने पास, ये यहाँ पे आके डिवाइड करेगा, मैं यहाँ कर देता हूँ, one lakh forty thousand divided by two is equal to opening inventory. So 70,000 क्या आ जाएगी अपने पास, ओपनिंग inventory आ जाएगी। कितनी आ गई अपने पास ओपनिंग inventory, 70,000 की डिवाइड करेंगे। अब हमने यहाँ पे पढ़ा ही है, क्या पढ़ा हमने कि closing inventory is equal to, यहाँ पे जो गिवन है ना closing inventory is equal to 1 lakh plus opening, so closing inventory क्या हो जाएगा, 1 लाख प्लस ओपनिंग, ओपनिंग कितना अपने पास 70,000 हमने अभी कैलकुलेट किया, सो क्लोजिंग inventory कितना आ जाएगा, 1,70,000 का अपने पास क्लोजिंग inventory आ जाएगा, 70,000 एंड 1,70,000 हो गया अपने पास। सेकंड देखते हैं, सेकंड केस देखते हैं, case 2, if the closing inventory was 2 times that in the beginning, closing inventory क्या है, डबल है दैट इन द बिगिनिंग, सो हम ऐसे लिखे closing inventory is equal to 2 times of the opening inventory, double हो गया ना भाई, दो गुना हो गया ये, 2 times of the opening inventory. Maths है भाई ये, मैं मैथ्स के बेस पे सोल्व कर रहा हूँ सारा। Closing inventory is equal to 2 times of opening inventory, दुगना हो गया। अब इक्वेशन हमने देख ली, two lakh forty thousand is equal to, ये कॉमन हो जाएगी भाई यहाँ पे इन चारों केस के लिए, two lakh forty thousand is equal to opening plus closing. So ऐसे लिखे two lakh forty thousand is equal to opening inventory तो ओपनिंग ही है, लेकिन क्लोजिंग inventory की वैल्यू क्या है, 2 टाइम्स ऑफ ओपनिंग, 2 टाइम्स ऑफ ओपनिंग। इस ओपनिंग के आगे कुछ नहीं है तो 1 मान लो, कुछ नहीं है तो 1 मान लो, 1 मल्टीप्लाई मान लिया। So 1 times of opening plus 2 times of opening कितना हो जाएगा, 3 times of opening. So two lakh forty thousand is equal to 3 times of opening inventory. या फिर ऐसे कर लो, अगर आपको लग रहा है नहीं सर 1 नहीं लिखना कंफ्यूजन होगी, तो ऐसे कर लो भाई, Two plus one three, two plus one three, so three आके डिवाइड कर देगा इसको, two lakh forty thousand divided by three is equal to opening inventory. So opening inventory कितना आ जाएगा अपने पास, एट्टी थाउजेंड का। कितना आ गया अपने पास, एट्टी थाउजेंड का आ गया opening inventory. Now closing inventory क्या हो जाएगा अपने पास, two times of opening, two into eighty thousand, कितना हो जाएगा क्लोजिंग inventory अपने पास, one lakh sixty thousand, eighty thousand and one sixty. ठीक है, ये हो गया case two. Now case three, case three क्या होगा, केस थ्री होगा अपने पास, if the closing inventory was two times more that in the beginning, if the closing inventory was two times more, इस केस के ऊपर ना स्पेशली स्टार करके रखना भाई, ये कंफ्यूज करेगा आपको एग्जाम में, मैं पहले ही कह रहा हूं, और अभी भी कंफ्यूजन होगी जब मैं कराऊंगा आप तक, तो ध्यान से सुनो। If the closing inventory was two times more, दुगने से ज्यादा है, दो गुना से ज्यादा है, डबल नहीं है, डबल से ज्यादा है, बस इस लास्ट केस में और इसमें क्या फर्क है कि टू टाइम्स के बाद मोर लिखा हुआ है। लास्ट केस में क्या था, डबल था, थर्ड केस में क्या है, डबल से ज्यादा है। ठीक है, देखो कहने का मतलब क्या है कि अगर मेरे पास एक रुपए, ठीक है, मेरे पास एक रुपए, मान लो ए के पास एक रुपए, बी के बारे में बोल दिया कि दुगने से ज्यादा है, मेरे पास जो पैसा है ना उसके डबल से ज्यादा है, तो मेरे पास जो पैसा है वो कितना, वन प्लस उसका डबल, उसके डबल से ज्यादा है, उसके डबल से ज्यादा है, वन मल्टीप्लाई बाई टू, मतलब उसके पास कितने, तीन रुपए। इसका कहने का मतलब क्या है कि आपके पास जो है वो तो सामने वाले के पास है ही, लेकिन उसका डबल भी उसके पास है। मतलब अगर मेरे पास एक रुपए है और तो सामने वाले के पास एक रुपए तो है ही, लेकिन इसका डबल भी उसके पास है, दुगना भी उसके पास है, मतलब सामने वाले के पास कितने रुपए, तीन रुपए। अच्छा ये कर लो ना, थ्री माइनस वन कर लो, एक काम करो थ्री माइनस वन कर लो, कितना हो जाएगा टू। तो उसके पास कितने पैसे ज्यादा मेरे से, डबल ज्यादा है, क्यों मेरे पास एक है तो उसके पास मेरे से कितने ज्यादा है, डबल ज्यादा है। अब आया समझ में? ठीक है, चलो देखते हैं क्या आएगा भाई अपने पास। Closing inventory was two times more that in the beginning, closing inventory two times more है। सो क्लोजिंग inventory को मैं ऐसे लिख लूं, three times of opening inventory, three times of opening, भाई दुगने से ज्यादा है, दो गुना से ज्यादा है, मतलब कितना है, तीन गुना है। जो उसके पास है वो मेरे पास है, साथ में उसके पास दुगना और है, मेरे पास एक है तो उसके पास दो और है, तो उसके पास टोटल कितने, तीन। तो क्लोजिंग inventory दुगने से ज्यादा है मतलब तीन गुना ज्यादा है। ठीक है, थ्री टाइम्स हो जाएगी, टू टाइम्स मोर का मतलब है थ्री टाइम्स। ठीक है, अच्छा अब हमें क्या करना है, ये उठाओ भाई, two lakh forty thousand is equal to opening plus closing, two lakh forty thousand is equal to opening plus closing की वैल्यू कितना है, three times of opening, three times of opening. So three times of opening plus opening कितना आ जाएगा, four times of opening inventory is equal to two lakh forty thousand. So two lakh forty thousand divided by four.
Is equal to opening inventory, तो ये कितना हो जाएगा two lakh forty thousand divided by four कितना आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड, कितना आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा ओपनिंग inventory. अब हम यहाँ से कैलकुलेट करेंगे अपने पास क्लोजिंग inventory. क्लोजिंग inventory कितना आएगा अपने पास, क्लोजिंग inventory आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई कितना लिखा हमने तीन, one lakh eighty thousand, one lakh eighty thousand. अरे देखो अगर वेरीफाई करना है तो कर लो। क्लोजिंग inventory माइनस, वैसे जरूरत नहीं है इसकी, closing inventory minus opening inventory कितना आएगा वन एट्टी माइनस सिक्सटी, कितना आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। तो क्लोजिंग inventory ओपनिंग से कितना ज्यादा है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड था, कितना ये अपने पास सिक्सटी थाउजेंड। ओपनिंग inventory कितना था भाई, कितना आया था हमने किया था सिक्सटी थाउजेंड आया था, तो कितना ज्यादा है डबल से ज्यादा है, टू टाइम्स मोर है। सिक्सटी थाउजेंड इंटू टू करेंगे तो कितना आएगा वन ट्वेंटी, तो डबल से ज्यादा हुआ ना ये आ गया ना अपने पास केस थ्री। चलो नेक्स्ट देखते हैं, केस थ्री हो गया, देखते हैं केस फोर। केस फोर क्या है, if the closing inventory was three times that in the beginning, जो क्लोजिंग inventory है वो तीन गुना है जो अपने पास बिगिनिंग में उसका। Case four, closing inventory was three times that in the beginning, मतलब क्लोजिंग inventory तीन गुना है जितना हमारे पास ओपनिंग है, सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है। अरे यही बोला ना, closing inventory was three times that in the beginning, और यही हमने सोल्व किया था, closing inventory three times that in the beginning. तो ये जो आपने यहाँ लिखा ना, यहाँ पे ये सारा पोर्शन ये, ये एज इट इज सेम यहाँ पे लिख लेना, ये एज इट इज सेम यहाँ पे लिख लेना, बस ये आपका आंसर हो जाएगा। भाई मैंने यहाँ पे सोल्व कर दिया ना, closing inventory is equal to three times of opening, two lakh forty thousand opening plus closing, opening plus three times of opening, four times of opening two forty, divide कर लेंगे अपने पास, ओपनिंग आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड का, sixty thousand into three one eighty, और ये वाला पोर्शन यहाँ से हटा देना जो हमने वेरीफाई करके दिखाया था। ये आपके केस फोर का भी आंसर हो जाएगा। ठीक है, सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद द नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे रुको मेरे को चेक कर लेने दो, और क्वेश्चन नहीं है, बस सिक्सटी थ्री तक ही है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the next question, question number sixty four. आज के लिए इतना ही, थैंक यू।